एट्थ क्लास के सभी स्टूडेंट्स, देखो तुम्हारा एक एग्ज़ाम हो रहा है जिसे तुम्हें सोमवार को क्लास में देना है। इसके अंदर क्या है, क्वेश्चन है जिसका राइट आंसर होगा ये वाली OCR paper तुम्हें मिलेगा, OCR सीट ये तुम्हें मिलेगी पर स्टूडेंट। जैसे कि मैं एक स्टूडेंट की बात करूं तो इसको जैसे तुम्हें हाथ में ही मिलेगी तो अपना नाम लिखना है, जैसे कि पलक शर्मा, जिसका जो भी नाम हो क्लास में, क्लास एट्थ। फिर उसका जो भी रोल नंबर है जैसे कि ट्वेंटी, सब्जेक्ट आपको जिस भी सब्जेक्ट की OCR मिलती है, जैसे मैं अभी गणित की सॉल्व करवा रहा हूँ आपको गणित, इसमें टोटल क्वेश्चन मिलेंगे आपको पंद्रह और एक घंटे का समय मिलेगा जिसमें आपको ये सॉल्व करना है। तो जो गणित का पेपर मैं आपको मंडे को देने वाला हूँ उस पेपर को कैसे सॉल्व करना है वो मैं यहाँ पे आपको करवा रहा हूँ। जैसे अपना पहला क्वेश्चन है पेपर में कि सिक्स ज़ीरो सेवन नाइन फाइव से बनने वाली पाँच अंकों की सबसे बड़ी संख्या क्या होगी। तो इन पूरों में सबसे बड़ी जो संख्या है वो है आपकी नाइन सेवन सिक्स फाइव ज़ीरो, यानी कि आपके सत्तानवे हज़ार छः सौ पचास। तो इसका राइट आंसर हो गया ए। तो आपको क्या ये पेपर तो अभी उतार लेना है और यहाँ पे ये OCR आपको मैं दूंगा, इस OCR में आपको यहाँ ए के आगे राइट कर देना है। इसी तरीके से आपके है दूसरा क्वेश्चन कि निम्न में से कौन सा विकल्प सत्य है। जैसे कि सोलह हज़ार दो सौ चौंतीस बड़ा है तिरसठ हज़ार दो सौ इक्कीस से, तो ये तो गलत है, तिरसठ हज़ार बड़ा है। ये देखो ये चिन्ह जो होता है जिस तरफ इसका मुंह खुला हुआ है ये होता है बड़ा, और जिस तरफ इसका मुंह बंद होता है वो होता है आपके छोटा। ये आपको याद रखना है। फिर दूसरी है कि तीस हज़ार अस्सी आपके तीस हज़ार आठ से क्या है, छोटा है, तो तीस हज़ार अस्सी बड़ा है आठ छोटा है, तो ये भी गलत है। फिर चौथा है आपके चवालीस हज़ार दो सौ चौंतीस चवालीस हज़ार दो सौ तैंतालीस से क्या है बड़ा है, चौंतीस छोटा होता है तैंतालीस बड़ा होता है, तो ये भी गलत है। तो राइट आंसर आपके है आपके उन्नीस हज़ार नौ दस हज़ार नौ से दस हज़ार नौ सौ नौ से बड़ा है, तो ये राइट आंसर है। दूसरे का आंसर में आप क्या करोगे, क्वेश्चन नंबर दो में जाओगे OCR सीट में, और राइट आंसर आपको क्या है, दूसरे का राइट आंसर आप यहाँ पे देख रहे हो से, ठीक है, तो आपको लिख देना है यहाँ पे से के आगे टिक कर देना है ऐसे, दूसरे में से, ठीक है। इसी तरीके से तीसरा क्वेश्चन है आपके कि किस अंक का स्थानीय मान सबसे कम होता है। तो आपको पता है कि जीरो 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 वन, तो ये हो गया आपके इकाई, तो इकाई का जो अंक है इसका मान क्या होता है, सबसे कम होता है, तो राइट आंसर हो जाएगा इकाई। तो इसमें तीसरे में आपको राइट आंसर कर देना है ए, तो क्वेश्चन नंबर तीन में आप भरोगे ए। इसी तरीके से आप क्वेश्चन नंबर चार देखते हैं कि पूर्णांक minus three nine thirty nine का परवर्ती यानी इससे पहले आने वाला पूर्णांक कौन सा होगा, तो माइनस अड़तीस, तो राइट आंसर हो जाएगा ए। तो इसमें आप चार में आओगे और इसमें क्या भरोगे, ए। इसी तरीके से आपके क्वेश्चन नंबर है पाँच कि सबसे छोटी अभाज्य संख्या होती है दो, तो राइट आंसर पाँच में क्या हो जाएगा, ब। तो ब के आगे आपको क्या करना है, पाँच में टिक कर देना इस तरीके से ब, ठीक है। फिर है आपके कि सभी संख्याओं का गुणनखंड, सभी संख्याओं का गुणनखंड एक तो होता ही होता है, तो राइट आंसर हो जाएगा छः का भी आपके ब। इसी तरीके से आपको क्या करना है, क्वेश्चन नंबर सात कि 210 को पाँच से गुणा करने पर इसका जो मान आएगा वो किसके समान आएगा। तो देखो 210 को यहाँ पे क्या किया, टुकड़े कर दिए गए, 205 प्लस पाँच तो ये तो 205 होगा, 210 ये हो जाएगा 200 प्लस 10 ये 210, अब गुणे में क्या बाहर पाँच है, तो ये हमारा ए राइट आंसर हो जाएगा। 200 प्लस 10 यहाँ भी है लेकिन गुणे में क्या 15 है, जबकि हमारा मान क्या होना चाहिए पाँच। ये गलत, ये गलत और ये भी गलत। 200 माइनस दस तो ये तो 190 गुणा आपके पाँच, तो ये भी गलत, तो राइट आंसर हो जाएगा आपके ए। तो सातवें में आपको क्या करना है, ए के आगे राइट कर देना है। इसी तरीके से आपके क्वेश्चन नंबर है आठ कि एक होटल में एक दिन में 350 थाली भोजन खाया जाता है, यदि एक थाली भोजन का औसत मूल्य एक सौ बीस रुपये हो तो होटल की एक दिन की आय कितनी होगी। तो देखो थालियाँ कितनी है, 350, तो 350 गुणा 120, तो दोनों जीरो को एक साथ उतार दो, जीरो जीरो, फिर 12 को 5 से गुणा करो, बारह पंजो साठ, तो साठ की जीरो हासिल के छः, फिर बारह का गुणा तीन से करो, बारह एकम बारह आपके, और बारह तीन आपके क्या हो जाएंगे आपके छत्तीस, और छत्तीस में आपको क्या जोड़ देना है छः, तो राइट आंसर आ जाएगा आपके बयालीस हज़ार, तो राइट आंसर हो गया ए। तो आठ में भी आपको कहाँ पे टिक करना है, ए पे आके। फिर आपके क्वेश्चन है आपके क्वेश्चन नंबर नौ कि भागफल के रूप में आठ प्राप्त होता है, आठ प्राप्त करने के लिए सेवेंटी टू बहत्तर में किस संख्या का भाग दिया जाना चाहिए। देखो अब देख लेते हैं, भाग दे के देख लेते हैं, बहत्तर और भागफल के रूप में कितना प्राप्त हो रहा है आठ, और शेषफल तो कुछ बताया नहीं, तो आपको बताया आप आठ से दोगे तो भी नहीं जाएगा, एक से कोई मतलब नहीं, पाँच से, नौ से देखते थे तो नौ का पहाड़ा अगर आठ बार बोलोगे तो कितना आएगा बहत्तर, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके द. तो क्वेश्चन नंबर नौ का राइट आंसर क्या होगा, द. ठीक है, अगर किसी को कोई कन्फ्यूजन है तो वो कमेंट्स में पूछ सकता है। तो आपको पता है क्वेश्चन नौ का राइट आंसर क्या होगा आपके द. तो आप क्वेश्चन नौ में जाके क्या करोगे, यहाँ पे द पे क्लिक करोगे, ठीक है। फिर क्वेश्चन नंबर दस है आपके कि चार और छः के समान गुणनखंड होंगे। तो समान गुणनखंड देखो, चार का कर लो तो एक दो तीन चार, फिर छः का कर लो एक दो तीन चार पाँच और छः, तो एक और दो दोनों में क्या है आपके कॉमन है, ठीक है। इसी तरीके से आपके तो समान गुणनखंड में आपको पता है कि राइट आंसर हो जाएगा आपके ए। तो क्वेश्चन नंबर आपके ग्यारह में हो गया आपके, देखो क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन नंबर दस है कि दो और छः के समान गुणनखंड होंगे, तो राइट आंसर होगा एक और दो। तो दस में आपको कहाँ जाके टिक करना है, आपको दस में, दस में आपको टिक करना है कहाँ जाके, आपके दस पे जाके ए टिक करना है। फिर क्वेश्चन नंबर ग्यारह है आपके कि सात की घात चार, कि सात की घात चार में भाग देना किसकी, सात की घात दो का। जब भी समान हो संख्याएं, जैसे सात यहाँ सात यहाँ, और भाग का चिन्ह देख रहे हैं तो घात आपस में क्या हो जाएगी माइनस, तो घात कितनी बची दो, तो राइट आंसर होगा सात का स्क्वायर। अब सात का स्क्वायर सात को सात से गुणा कर दो तो राइट आंसर क्या आ जाएगा फोर्टी नाइन, तो ग्यारह का आंसर हो जाएगा बे, तो ग्यारह का आंसर क्या होगा बे। इसी तरीके से आपके अगला क्वेश्चन दे रखा है आपके कि चाय का मूल्य, क्वेश्चन नंबर है आपके बारह, कि चाय का मूल्य चीनी के मूल्य के छः गुने से पंद्रह रुपये अधिक है, चीनी का मूल्य एक्स रुपये हो तो चाय का मूल्य कितना होगा। देखो पहली बात तो ना तो चाय का मूल्य बताया ना चीनी का मूल्य, आपको तो एक फॉर्मूला सेट करके पूछा गया है। देखो चाय का जो मूल्य है, चाय का जो मूल्य है वो चीनी के मूल्य के छः गुने से पंद्रह रुपये अधिक है, यानी कि सपोज करो, और चीनी का मूल्य क्या दे दिया एक्स। अब एक्स जो मूल्य है वो किसका है, चीनी का, चीनी का मूल्य क्या है एक्स, ठीक है। अब इसके भी कितने छः गुने, इसके भी कितने छः गुने, यानी कि चाय का जो मूल्य है इस चीनी के मूल्य के छः गुने, यानी कि एक्स को छः से गुणा करोगे तब जाके, और उसमें भी आपको जोड़ना है कितना पंद्रह रुपये और जोड़ने, तब जाके किसका मूल्य आएगा आपके चाय का मूल्य आएगा। तो राइट आंसर हो जाएगा आपके सिक्स एस प्लस पंद्रह बे। तो बारह में क्या कर देना आपको बे आंसर कर देना है, तो ए वे। फिर है आपके क्वेश्चन नंबर तेरह कि भिन्न एक बटे चार को प्रतिशत में बदलो, तो आपको पता है एक बटे चार गुणा सौ, अब 100 को आपने 4 से काटा तो कितनी बार कटा, 25 बार, तो 25 को 1 से गुणा करोगे तो 25%, तो राइट आंसर होगा ब। तो 13 का राइट आंसर क्या हो जाएगा आपके ब। इसी तरीके से आपके क्वेश्चन नंबर आता है आपके 14 कि एक आयताकार खेत का क्षेत्रफल कितना है, 100 वर्ग मीटर है, उसकी लंबाई कितनी है, 20 वर्ग मीटर, तो खेत की चौड़ाई कितनी होगी। अब आपको पता है कि खेत की लंबाई और चौड़ाई दोनों परिमाप हम ज्ञात करते हैं, लंबाई इंटू आपके चौड़ाई। तो आपको पता है कि एक आयताकार का क्षेत्रफल कितना दे रखा है आपको, 100, इसका मान कितना दे रखा है, 100 दे रखा है। फिर कहा गया कि लंबाई कितनी है इसकी, 20, तो लंबाई का मान रख दो 20 इंटू बी, बी का मतलब विड्थ चौड़ाई, और 100। अब आपको बी का मान निकालना है तो 100 में क्या करोगे आप, 20 का भाग दे दोगे, तो कितना राइट आंसर आया आपके, 5। तो खेत की जो चौड़ाई होगी वो कितने मीटर होगी, 5 मीटर। तो 14 का आंसर क्या हो जाएगा आपके, सह, तो सह पे क्लिक कर दो, तो 14वें का आंसर सह। अब लास्ट क्वेश्चन है आपके कि एक पार्क है जिसकी लंबाई कितनी, 125, पार्क की चौड़ाई, चौड़ाई कितनी है, 115 मीटर है। तन में किसी क्वेश्चन नंबर 15 है आपके कि एक पार्क है जिसकी लंबाई मीटर में दे रखी है 125, कोई पार्क है इस तरीके से, इसकी लंबाई कितनी 125 और फिर इसकी चौड़ाई है 115, ठीक है। तो सबको प्लस कर लो, 125 की भुजा ये होगी, कोई आयताकार मान लेते हैं हम, क्योंकि हमें गोलाकार आयताकार कुछ कहा नहीं तो हम एक आयत मान लेते हैं। तो 125 ये वाली भुजा होगी और 115 ये वाली भुजा होगी, तो 115 प्लस 125 कर लो या फिर चारों को जोड़ लो अलग अलग। तो देखो आपके 115 प्लस 115 ये दोनों भुजाएं, भुजा ए और भुजा ए, हमने दोनों जोड़ ली, तो आपके 0 या आपके 3 और या आपके 2, 230 तो इसकी क्या होगी, चौड़ाई होगी, या आपकी विड्थ। फिर 125 प्लस 125 ये कितने हो गए आपके 250, ये होगी लंबाई। तो दोनों को जोड़ दो लंबाई और चौड़ाई को, तो 0 0 फिर आपका 8 और ये आपके 4, तो 480 इस पार्क का क्या आ गया आपके टोटल क्षेत्रफल आ गया। अब एक चक्कर लगाने में वो 400 मीटर दौड़ता है, ठीक है, चक्कर कितने लगा रहा है 10, तो 480 को गुणा कर दो 10 से, तो 480 में एक ज़ीरो और बढ़ा दो, तो टोटल दूरी तय की गई कितनी, 4800 मीटर। तो ये 8वीं क्लास की आपके OCR तैयार। तो इस तरीके से आपको ये जो OCR है ये आपको सोमवार के दिन क्लास में मिलेगी, ठीक है। इस तरीके से आपका नाम लिखना है, आपकी क्लास लिखनी है, आपका सब्जेक्ट और आपके रोल नंबर, और ये भर के हमें देनी है। ये पेपर सभी बच्चे अभी इसी तरीके से सॉल्व करके उतार लो, ठीक है, और आपको ये घर से करके लाना है।